तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं bhim application के बारे में। तो आपके मन में आ रहा होगा कि ये bhim application है क्या। तो मैं आपको बता दूं कि bhim application एक mobile application है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसे इम्प्लीमेंट किया गया, इसे लॉन्च किया गया और इसे कैशलेस मार्केटिंग में ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला एप्लीकेशन है, जो कि फ्यूचर में हम इसे यूज करेंगे। ये बिल्कुल paytm application के जैसा ही है, इसका इंटरफेस बिल्कुल वैसा ही है। आप इसमें भी आप अपने अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी दूसरे के अकाउंट में। तो आज हम इसके बारे में ही बात करने वाले हैं दोस्तों। आप ये वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आपको पता चलेगा bhim application क्या है और ये paytm से कैसे अलग है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये bhim application ये कोई भी ट्रांजैक्शन चार्जेस वगैरह नहीं लेता, ठीक है दोस्तों। और जबकि paytm में हम paytm जब भी हम यूज़ करते थे तो उसमें हमें ट्रांजैक्शन चार्जेस देने पड़ते थे और, और paytm में और भी बहुत सारी कुछ कुछ कमियां थी, जैसे कि अगर हमें किसी को पैसे देने हैं या कुछ परचेज़ करने हैं paytm के थ्रू, तो सबसे पहले हमें अपने बैंक के अकाउंट से उसे रिचार्ज करना होता था, जबकि bhim application में ऐसा नहीं है। bhim application बिल्कुल आपके बैंक से डायरेक्टली ट्रांसफ़र होगा, ठीक है दोस्तों। आप अपने बैंक के अकाउंट से जहां से आप कोई सामान खरीद रहे हो वहां पे उसके अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफ़र होगा। तो आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये आप देखते हैं कि इसके इसमें कौन-कौन से बैंक सपोर्ट करते हैं। तो जैसा आपके सामने बैंक के लिस्ट है, आप उसे देख सकते हैं। इलाहाबाद बैंक है, आंध्रा बैंक है, Axis bank, bank of Baroda, bank of India, bank of Maharashtra, Canara bank, Catholic Syrian bank. तो दोस्तों आप इसे वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं कौन-कौन से बैंक सपोर्ट करते हैं इसे। अब बात करते हैं दोनों ऐप के बारे में कि इसमें क्या डिफरेंसेस है दोनों में। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले नंबर paytm. paytm में अगर पहले नंबर में देखें तो this is an e wallet, means यह एक e-wallet है। तो अगर e-wallet बोले तो एक जगह होता है जहाँ पे आप पैसे को जमा करके रख सकते हो, वो है e-wallet. जबकि bhim application में लिखा हुआ है this is direct transfer bank to bank, means यहाँ पे bhim application में कोई e-wallet को आपको रिचार्ज करके रखने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली इसे बैंक से, आपके अगर अकाउंट में पैसे हैं तो आप डायरेक्टली उससे कुछ खरीद सकते हैं, जबकि paytm में ऐसा नहीं था। paytm में क्या था कि अगर आप किसी चीज़ को अगर आपको ख़रीदना हो या मोबाइल का बिल पे करना हो तो सबसे पहले आपको paytm को रिचार्ज करना पड़ता था। ठीक है फ्रेंड्स, तब जाके आपको वो परचेज या सर्विसेज आपको मिलते थे। तो इसमें ये भी प्रॉब्लम थी कि अगर आप इसके थ्रू, paytm के थ्रू अगर आप bank account लॉगिन करते हो तो ये आपका इन्फॉर्मेशन वहाँ पे सेव रखता है। और ये चलिए आगे देखते हैं और भी डिफरेंसेस है। दूसरे नंबर में है it's need to recharge wallet for transaction. जैसा कि हम अभी बात कर चुके हैं, इसे रिचार्ज कर, करना पड़ करके रखना पड़ता है, तभी ये आप इसे यूज कर सकते हैं। और इसमें लिखा हुआ it is not need to it's not need to recharge anything, you can make transaction directly from bank. तो जैसा मैंने बताया अभी दोस्तों। अब तीसरा नंबर देखते हैं, transaction are happen through Paytm as a middle man and Paytm transaction charge apply. तो paytm के थ्रू अगर हम कोई ट्रांजेक्शन करते हैं तो paytm एक middle मैन की तरह यूज़ करता है, इसे अपने आप को middle मैन की तरह यूज़ करवाता है। जैसे कि सबसे पहले हम हमें मान लिया जाए paytm से कोई चीज़ ख़रीदना हो, ठीक है, मोबाइल रिचार्ज करना हो मान लिया जाए, तो अगर हम मोबाइल रिचार्ज करना है तो सबसे पहले हम paytm को पैसे देते हैं कि ये लो मेरे बिहाफ पे आप मेरे को रिचार्ज करवा के दो, ठीक है। तो paytm फिर वो पैसे हमसे रख ले लेता है, फिर वो जो अगर हमें किसी चीज़ को भी लेना है तो वो हमारे बदले में वो ख़रीद के हमें दे देता है, उसके लिए वो ट्रांजैक्शन चार्जेस लेता है। तो इसमें तो कोई फ़ायदे वाली बात नज़र नहीं आती paytm में। अब अगर bhim की बात करें तो इसमें है you directly make transactions from bank, no need any middle man. Means यहाँ पे आप डायरेक्टली बैंक से आप ट्रांजेक्शन करोगे, यहाँ पे middle मैन की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें सबसे बड़ी बात कि इसके ट्रांजेक्शन के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं होगी bhim में, जबकि paytm में आपको इंटरनेट की ज़रूरत होती थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब आगे का देखते हैं क्या है इसमें। अगर हम इसके ट्रांजेक्शन की बात करें तो ट्रांजेक्शन लिमिट है दोनों में। जैसे paytm में हमें क्या होता था, you can receive up to twenty five thousand rupees in a month. महीने में हम इससे ट्रांजैक्शन करते थे, कर सकते थे सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये का, सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये, वो भी एक महीने में, जो कि बहुत ही कम है। अगर bhim की बात करें तो bhim application में single transaction is maximum ten thousand, means एक बार में आप दस हज़ार से ज़्यादा आप नहीं कर सकते ट्रांजैक्शन, दस हज़ार तक ही ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं एक बार में। और अलग-अलग बार में आप जितना भी, जैसे दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, तीन सौ रुपये, आप जितनी मर्जी उतना कर सकते हैं। लेकिन और एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स में आप ट्वेंटी थाउजेंड का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, मीन्स ट्रांसफ़र या ट्रांजेक्शन जो भी करना है वो twenty thousand in a twenty hours, twenty four hours में।
ठीक है फ्रेंड्स, तो अब इस एप्लीकेशन के बारे में देखते हैं कि कैसे इसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे इसे यूज करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब देखते हैं, अपने मोबाइल में चलते हैं।
तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर को खोलते हैं। प्ले स्टोर खोलने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे भीम। भीम भीम आप देख सकते हैं दोस्तों, ये 1.9 MB का है, बहुत ही छोटा एप्लीकेशन है। हम इसे इंस्टॉल करेंगे। ये डाउनलोडिंग शुरू हो गया है। ये तीन परसेंट हो गया है दोस्तों। तो मैं वीडियो को पॉज करता हूँ और जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो फिर मैं इसे कंटिन्यू करूँगा। तो फ्रेंड्स, ये 91 परसेंट हो गया है, 94 हो गया है, <clears throat> बस ये होने ही वाला है। और ये डाउनलोड हो गया, अब ये इंस्टॉल हो रहा है, तो इंस्टॉल होने देते हैं इसे। ये इंस्टॉल भी हो गया, हम इसे ओपन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे लैंग्वेज को चूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इंग्लिश चूज़ करता हूँ। आप यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी लैंग्वेज आपको पसंद आए वो चूज़ कर लें। मैं यहाँ पे इंग्लिश चूज़ करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब यहाँ पे आ रहा है welcome to Bhim, now send receive money instantly using your mobile. तो दोस्तों, इससे अगर आप कोई बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो ये रियल टाइम में ट्रांसफ़र होता है। बिल्कुल यहाँ पे आपने सेंड किया और वहाँ पे जाके उसके अकाउंट में क्रेडिट हो गया। अब यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे कुछ आ रहा है, सिक्योर सिंपल सब fast super fast, all payment are done using secure network of unified payment interface UPI, all money goes directly into your bank account instantly twenty four into seven. यानी कि twenty four into seven means twenty four hours and seven days आप कभी भी इससे इसे यूज करके आप इसे भेज सकते हो। और यहाँ पे तीसरे में तीसरे नंबर पे दिया हुआ है scan Q R code to pay receive money, means आप क्यू आर कोड के थ्रू भी आप पेमेंट ले सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात मैं इसे एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि इस एप्लीकेशन को यूज करने के लिए आपको इंटरनेट की आवश्यकता नहीं चाहिए। मीन्स अगर इंटरनेट आपको नहीं भी है तो भी आप इसका यूज कर सकते हैं। तो फिर से इसे नेक्स्ट करते हैं।
अब यहाँ पे allow us to access SMS securely verify your mobile number phone state. तो आप इसमें वही मोबाइल नंबर आप इसमें एंटर करें जिसका आपका अकाउंट जिस मोबाइल के साथ लिंक्ड है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब इसे करते हैं लेट्स गेट स्टार्टेड. यहाँ पे ये अगर आपके पास android का लेटेस्ट वर्जन है तो ये थोड़ा सा आता है, इसे अलाउ करना के लिए अलाउ कर दीजिए। ये थोड़ा समय लेगा इसे ऑन होने में। तो फ्रेंड्स ये थोड़ा समय ले रहा है, ये जब ऑन होता है तो मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ। वैसे इसमें कुछ भी नहीं करना, जहाँ तक जैसे मैंने इंस्टॉल किया, बाकी यहाँ पे एक मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। आपको वही मोबाइल एंटर करना है जिसके साथ आपका अकाउंट लिंक है। ठीक है फ्रेंड्स, फिर उसके बाद वही मोबाइल नंबर आप किसी दूसरे पार्टी को आप दोगे और वो मोबाइल नंबर के थ्रू भी आप पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं अपने अकाउंट में। ठीक है फ्रेंड्स, तो और इसे यूज करने के लिए आपको एक पासकोड की ज़रूरत होगी, जो कि एप्लीकेशन स्टार्ट होते समय ही आपको एक पासकोड सेट करने के लिए बताया जाएगा। तो आप उसे पासकोड को सेट कर लें ताकि ये एप्लीकेशन कभी भी आप खोलें तो वो पासकोड डाल के उसके बाद ही आपको ये एप्लीकेशन में एंटर करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत ही इजी वे है। आप इसे, मुझे उम्मीद है कि आप इसका सेटिंग आप कर सकते हैं, इसलिए मैं इसके आगे अब नहीं बताता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से मेरे पर्सनल इन्फॉर्मेशन आने शुरू हो जाएंगे, तो मैं वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।